हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Online Pathshala में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है एंडीज पर्वत श्रेणी। एंडीज पर्वत श्रेणी जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है वो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। जबकि अगर हम बात करें रॉकी पर्वत श्रेणी की, तो रॉकी पर्वत श्रेणी विश्व की दूसरी सबसे बड़ी पर्वत श्रेणी है। ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किन तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के मध्य होती है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है श्रव्य तरंगे। श्रव्य तरंगे होती हैं जो मानव को सुनाई देती हैं, इनकी आवृत्ति होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के मध्य। और अगर हम बात करें अपश्रव्य तरंगों की, तो जिन तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से भी कम होती है वो होती हैं अपश्रव्य तरंगे, और जिनकी प्रवृत्ति 20,000 हर्ट्ज से अधिक की होती हैं वो कहलाती हैं पराश्रव्य तरंगे। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश के सूक्ष्म कणों को जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं वह कहलाते हैं। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है फोटोन। वो छोटे-छोटे जो सूर्य के कण ऊर्जा प्रदान करते हैं वो फोटोन उन्हें कहा जाता है, उन कणों को। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश विद्युत प्रभाव का संबंध किस वैज्ञानिक से है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है एल्बर्ट आइंस्टीन। एल्बर्ट आइंस्टीन जिनके द्वारा सापेक्षता का सिद्धांत भी दिया गया, उन्होंने ही प्रकाश विद्युत प्रभाव का सिद्धांत दिया। यह सिद्धांत एल्बर्ट आइंस्टीन द्वारा 1921 में दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, अयस्क में मिले अशुद्ध पदार्थ को कहा जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है गैंग। जो अयस्क होता है जिसे कि खनिज से प्राप्त किया जाता है, जो शुद्धतम रूप होता है उसे अयस्क कहा जाता है, किसी धातु से प्राप्त किया जाता है। तो अयस्क में कुछ मात्रा में अशुद्धियां मिलती है, उन्हें कहा जाता है गैंग। अगला क्वेश्चन है, धातु की सतह का हवा और आर्द्रता के कारण धीरे-धीरे नष्ट होना कहलाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है संक्षारण। संक्षारण मुख्यतः तब होता है धातु में जब वो हवा और आर्द्रता के कारण वो धीरे-धीरे नष्ट होने लगती है, इसे कहा जाता है संक्षारण। और संक्षारण मुख्यतः होता है लोहे में। अगला क्वेश्चन है, लोहे को जंग से सुरक्षित रखने के लिए किस धातु का लेपन किया जाता है, यानी किस धातु को लगाया जाता है लोहे पर जिससे वो सुरक्षित रह सके। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है जिंक। जिंक धातु का लेप लगाया जाता है लोहे की सतह पर जिससे वो संक्षारित ना हो, वो नष्ट ना हो, और इसे कहा जाता है यशद लेपन। और अगर अंग्रेजी में बात करें तो अंग्रेजी में इसे कहा जाता है गैल्वेनाइजेशन।
अगला क्वेश्चन है, प्याज व लहसुन में गंध का कारण किसकी उपस्थिति दर्शाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है पोटेशियम। पोटेशियम की उपस्थिति दर्शाता है प्याज और लहसुन में जो स्मेल आती है। अगला क्वेश्चन है, जिप्सम किस धातु का प्रमुख अयस्क है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है कैल्शियम। कैल्शियम धातु का प्रमुख अयस्क है जिप्सम। अगर जिप्सम की बात करें, इसका रासायनिक सूत्र होता है C S O four two S two O. ये एक सफ़ेद रंग का कठोर पदार्थ होता है जो चूने से निर्मित होता है। अगला क्वेश्चन है, दलहनी पौधों की जड़ों में कौन से जीवाणु पाए जाते हैं? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है राइजोबियम। राइजोबियम श्रेणी के जो जीवाणु होते हैं वो दलहनी पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं और जो ये राइजोबियम जीवाणु होते हैं ये वायुमंडलीय जो नाइट्रोजन होते हैं उसे नाइट्रेट में बदल देते हैं, जिससे कि पौधों जो ये दलहनी फसलें होती हैं इनमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन प्राप्त हो जाता है हमें। और जो ये राइजोबियम होता है ये मुख्यतः नाइट्रोजनी स्थिरीकरण के लिए भी आवश्यक होता है। अगला क्वेश्चन है, डायनामाइट के आविष्कारक हैं। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है अल्फ्रेड नोबल। अल्फ्रेड नोबल हैं डायनामाइट के आविष्कारक। डायनामाइट एक विस्फोटक पदार्थ है और अल्फ्रेड नोबल के ही नाम पर जो नोबल पुरस्कार है उसकी स्थापना की गई है। अगला क्वेश्चन है, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है काइटिन। काइटिन से बनी होती है कवकों की कवकों की कोशिका भित्ति। अधिकतर कुछ कुछ कवकों की कोशिका भित्ति सेलुलोज से भी बनी होती है। और अगर बात करें हम पादप कोशिकाओं की, तो पादप में जो कोशिका भित्ति बनी होती है वो सेलुलोज से बनी होती है। सेलुलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। अगला क्वेश्चन है, किसी कोशिका में प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है राइजोबियम। राइजोबियम को कहा जाता है कोशिका में प्रोटीन की फैक्ट्री, क्योंकि ये प्रोटीन का संश्लेषण करता है। अगला क्वेश्चन है, मुर्दों का टीला किस स्थान को कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो एक प्रमुख स्थान है हड़प्पा सभ्यता, जिसे कि सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा जाता है, उसका एक प्रमुख स्थान है मोहनजोदड़ो, जहाँ पर बहुत सारे अवशेष प्राप्त हुए हैं और इस स्थान को कहा जाता है मुर्दों का टीला। वर्तमान समय में स्थान पाकिस्तान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है पाँच जून। पाँच जून को प्रतिवर्ष मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस और विश्व पर्यावरण दिवस को प्रारंभ किया था, किया गया था 1972 से। अगला क्वेश्चन है, संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है उच्चतम न्यायालय, यानी भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है उसे कहा जाता है संविधान का संरक्षक। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है आठ मिनट सोलह सेकंड। सूर्य का जो प्रकाश होता है वो पृथ्वी तक उसे पहुंचने में आठ मिनट और सोलह सेकंड का समय लगता है। अगर हम बात करें सूर्य और पृथ्वी के बीच की डिस्टेंस को तो ये दूरी है पंद्रह करोड़ किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला अंतरिक्ष यात्री था। चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है Neil Armstrong. Neil Armstrong Apollo 11 से चंद्रमा पर उतरे थे उन्नीस सौ उनसत्तर में। ये प्रमुख अंग्रेजी यात्री थे। अगला क्वेश्चन है, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी कब दी गई थी? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, पीलिया रोग किस अंग को प्रभावित करता है? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है यकृत। हमारे शरीर में जो लीवर होता है जिसे यकृत कहते हैं, यह अंग सर्वाधिक प्रभावित होता है पीलिया रोग में। पीलिया रोग हमारे शरीर में तब उत्पन्न होता है जब पित्त की मात्रा शरीर में काफ़ी बढ़ जाती है और कोशिकाओं में और बहुत सारी जो शरीर के अंग होते हैं जैसे आँख में, हाथ में, तो इनका जो रंग होता है वो धीरे-धीरे पीला पड़ने लग जाता है। तो ये प्रमुख इस रोग का कारण है और इससे सब सर्वाधिक यकृत जो हमारा लीवर होता है वो प्रभावित होता है पीलिया रोग से। तो दोस्तों आज हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस किया है। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And finally thanks for watching.